दोस्तों मैं हूं अपने flipkart pay later में। मैं आपको कुछ बताना चाहता हूं। जब मुझे flipkart pay later का ऑप्शन मिला था तब मुझे सिर्फ पाँच हज़ार रुपये का लिमिट मिला था। आज आप देख सकते हैं मेरे flipkart pay later में अस्सी हज़ार का लिमिट है। वहीं बात करें अभी छिहत्तर हज़ार चार सौ तेईस रुपये बचा हुआ है, क्योंकि मैंने कुछ अभी कुछ सामान ख़रीदा था ईएमआई पे, जिसका ईएमआई देख सकते हैं अठारह सौ चवालीस रुपये जाता है हर महीने, और मुझे अभी अस्सी हज़ार का लिमिट मिला है। तो आज की इस वीडियो में पूरा डिटेल में बताऊंगा कि पाँच हज़ार का लिमिट से लेके अस्सी हज़ार तक का लिमिट कैसे मैंने किया, सब कुछ आपको पूरा डिटेल बताऊंगा। अगर आप मेरे पुराने फॉलोवर हैं, सब्सक्राइबर हैं, तो आपने देखा होगा जब मुझे पाँच हज़ार रुपये मिला था flipkart pay later में, उस समय भी मैंने वीडियो बनाया था और आपको बताया था कि आप देख सकते हैं अभी मुझे पाँच हज़ार का लिमिट मिला है, लेकिन इस पाँच हज़ार को एक समय पचास हज़ार से भी ऊपर कर दूंगा। तो और इसके बारे में ये भी बताया था कि मैं वीडियो बनाऊंगा भी उस समय कि आखिर कैसे मैंने पाँच हज़ार को पचास हज़ार रुपये लिमिट में बदल दिया। लेकिन आप देख सकते हैं पचास हज़ार नहीं, मेरा अस्सी हज़ार का लिमिट हो गया है। तो आज की इस वीडियो में यही बताऊंगा कि पाँच हज़ार से अस्सी हज़ार का लिमिट कैसे मैंने किया, सब कुछ लाइव बताऊंगा। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिए। चलिए जान लेते हैं। दोस्तों देख सकते हैं मैं हूं फ्लिपकार्ट में। फ्लिपकार्ट में यहाँ पे अकाउंट पे क्लिक करता हूँ। अकाउंट पे जैसे ही क्लिक करूँगा आप देख सकते हैं आ जाएंगे यहाँ पे, जहाँ पे flipkart pay later का ऑप्शन है। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा आपको देखने को मिलेगा कि मुझे फ़्लिपकार्ट में भी छिहत्तर हज़ार रुपये बचे हुए, यानी मुझे अस्सी हज़ार का लिमिट मिल चुका है। यानी जिस शुरू में मैंने आपको बताया था, जब शुरुआत में मुझे मिला था तो सिर्फ पाँच हज़ार का लिमिट था और आज मेरे फ़्लिपकार्ट में अस्सी हज़ार का लिमिट है। तो कुछ टिप्स एंड ट्रिक बताऊंगा, ऐसा इसलिए क्योंकि मैंने जब पाँच हज़ार से अस्सी हज़ार का लिमिट कर लिया तो आप क्यों नहीं कर सकते। तो चलिए तीन तरीके बताऊँगा, तीन टिप्स से आप हंड्रेड परसेंट आपका भी flipkart pay later में लिमिट बढ़ जाएगा। सबसे पहले बात करें पहले तरीके का, पहला टिप्स का, तो आपको हमेशा फ्लिपकार्ट से ही शॉपिंग करना है। कुछ भी आपको सामान खरीदना है तो आपको फ्लिपकार्ट से ही ख़रीदना है। बात करें दूसरे टिप्स का, तो आपको हमेशा फ्लिपकार्ट में ईएमआई पर ही सामान खरीदना है, तभी आपका लिमिट बहुत जल्दी बढ़ेगा। अगर आप flipkart pay later में ईएमआई पे, जैसे मान लीजिए आप 500 का भी सामान खरीद ले रहे हैं, उसको भी ईएमआई पे ख़रीद लीजिए। हज़ार का खरीद रहे हैं उसको भी ईएमआई पे ख़रीद लीजिए। ईएमआई पे नहीं खरीद सकते तो आप यहाँ पे flipkart pay later का यूज़ कर लीजिए। यहाँ पे देख सकते हैं पे लेटर का यूज आता है, यानी पाँच सौ रुपये आप अपने पे लेटर से कटवा दीजिए और अगले महीने पे कर दीजिए। यानी आपको कैश नहीं देना है, आपको डायरेक्ट पेमेंट नहीं करना है या फिर कैश ऑन डिलीवरी नहीं करना है, आपको क्या करना है, मैक्सिमम आपको अपने flipkart pay later का बैलेंस ही यूज करना है। जैसे हज़ार रुपये का आप सामान खरीद रहे हैं, सौ रुपये का खरीद रहे हैं, सौ रुपये में ईएमआई का ऑप्शन नहीं है तो आप डायरेक्ट यहाँ पे flipkart pay later का जो बैलेंस का ऑप्शन मिलता है उसको यूज करके पेमेंट पे कर दीजिए और अगले महीने में उसका पैसा चुका दीजिए, जो कि एक तारीख को बिल जनरेट होता है। यहाँ पे देख सकते हैं अट्ठारह सौ का यहाँ पे बिल है मेरा, मैं एक तारीख से लेके पाँच तारीख तक इसे पे कर सकता हूँ। यानी आप यही काम कीजिए, जितना भी हो सके ट्रांजेक्शन flipkart pay later का पैसे का यूज कीजिए या फिर ईएमआई वाला यूज कीजिए, इसी दोनों को आपको यूज करना है बस। इसके बाद आपका हंड्रेड परसेंट यहाँ पे flipkart pay later में लिमिट बढ़ेगा। अब मैं आपको एक सावधानी बताता हूँ, अगर आप उसे उस गलती को करते हैं तो आपका कभी भी यहाँ पे flipkart pay later में लिमिट नहीं बढ़ेगा। अगर आप उस गलती को करते हैं तो, तो उस गलती से आपको बहुत ज़रूरी बचना है। अगर आपने उस गलती को नहीं किया तो डेफिनेटली आपका एक महीने में पाँच हज़ार से बीस हज़ार तो हो ही जाएगा, मैं गारंटी ले रहा हूँ, पाँच हज़ार से बीस हज़ार ज़रूर हो जाएगा अगर आपने इन टिप्स को फॉलो कर लिया। बात करें उस टिप्स का जिसको आपको इग्नोर करना है। जैसे मान लीजिए आपने पाँच सौ का कोई सामान खरीदा और आपने flipkart pay later का बैलेंस का यूज़ कर दिया और अगले महीने जब बिल जनरेट हुआ तो आपको उसको टाइम से पहले ही पे कर देना। जैसे एक से पाँच तक का टाइम मिलता है, एक से पाँच तारीख तक आप पे कर सकते हैं, लेकिन आप कोशिश कीजिए एक को ही कर दे, दो को ही कर दे, तीन को ही कर दे, चार को ही कर दे, पाँच को ही कर दे। कोशिश करें कि पाँच से पहले करें, आपको लेट बिल्कुल नहीं करना। अगर आप जैसे छः को पे करते हैं, सात को पे करते हैं, तो आपका बहुत ही बैड इंप्रेशन जाता है, जिससे आपका लिमिट नहीं बढ़ता। फ्लिपकार्ट क्या देखता है कि यार बंदे ने ख़रीदा और टाइम से पहले ही पे कर दिया, टाइम पर पे कर दिया, तभी तो आपका लिमिट बढ़ाएगा। और अगर आप उसको पैसों को टाइम पे पे ही नहीं करोगे तो आपका लिमिट कभी नहीं बढ़ाएगा। इसीलिए आपको मैं बता रहा हूँ, प्लीज़ आपको अगर flipkart pay later का लिमिट बढ़ाना है तो आपको टाइम से पहले ही पे कर देना है। यही तीन टिप्स को आप फॉलो कीजिए, हंड्रेड प्रतिशत आपका यहाँ पे flipkart pay later में लिमिट इंक्रीज होगा। नहीं होगा तो आप कमेंट करना मुझे, बिल्कुल होगा, एक महीने के अंदर होगा। तो इन टिप्स को ज़रूर फॉलो कीजिए। और इस वीडियो के लिए इतना ही, फिर भी कोई डाउट है तो डायरेक्ट आप कमेंट कीजिए, उसका जवाब मैं ज़रूर दूंगा। अभी के लिए इतना ही, thank you for watching.